सो स्टार्ट कर रहे हैं आपके पास अब हम न्यू टॉपिक जो है आपके पास Calendar. तो इससे अलावा हमारे हमने जो है Reasoning के और डिफरेंट टॉपिक्स भी कवर कर रखे हैं, वो आप प्लेलिस्ट में Reasoning के नाम से प्लेलिस्ट है, आप उसमें जाके चेकआउट कर सकते हो। इसके अलावा हमारी Application Aks Classes, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे आपको SSC MTS की टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी, आप उसको भी अटैम्प्ट कर सकते हो और अपनी preparation को बूस्ट कर सकते हो। तो अब हम स्टार्ट करें आपके पास टॉपिक Calendar. तो Calendar देखो आपके पास डेली लाइफ में आपके पास यूज़ होता है। तो आपको अगर मैं पूछूँ कि आपके पास एक Calendar में आपके पास क्या क्या जो चीज़ें होती हैं वो आपके पास मेंशन होती हैं, सिंपली आप बोलोगे कि एक Calendar में आपके पास ईयर्स होते हैं, वही लिख रहा हूँ मैं आपके पास। एक Calendar में आपके पास ईयर्स होते हैं, मंथ्स होते हैं, एक ही ईयर रखते हैं अभी। उसके बाद आपके पास मंथ्स होते हैं, और मंथ्स में क्या होता है आपके पास वीक्स होते हैं, और वीक्स में क्या होते हैं आपके पास डेज होते हैं। तो अगर आपको एक Calendar है उसमें आपको पता है कितने मंथ्स होते हैं, एक calendar ईयर है आपके पास, एक calendar ईयर में आपके पास कितने मंथ्स होते हैं, ट्वेल्व मंथ्स होते हैं, आपको पता है। उसके बाद एक मंथ में आपके पास कितने वीक्स होते हैं, चार वीक्स होते हैं। एक मंथ में आपके पास कितने डेज होते हैं आपके पास, सिंपली आप बोल सकते हो थर्टी डेज भी होते हैं, थर्टी वन डेज भी होते हैं, ट्वेंटी एट भी होते हैं या ट्वेंटी नाइन डेज। ये डिपेंड करता है आपके पास कौन से टाइप का मंथ है। अगर फेब में अगर आपके पास लीप ईयर है तो ट्वेंटी नाइन होंगे, अगर लीप नहीं है तो ट्वेंटी एट हो जाएंगे। उसके बाद अगर आपके पास एक वीक में कितने डेज होते हैं, आपको ये भी पता है कितने डेज होते हैं आपके पास, सेवन डेज होते हैं। अब अगर मैं आपको पूछूं एक साल में आपके पास कितने डेज होते हैं, तो आप सिंपली बोल सकते हो थ्री सिक्सटी फाइव होते हैं अगर ऑर्डिनरी ईयर है, और अगर लीप ईयर है तो थ्री सिक्सटी सिक्स डेज होते हैं। उसके बाद अगर मैं आपको पूछूं एक साल में आपके पास कितने वीक्स होते हैं, तो आप सिंपली बोल सकते हो फिफ्टी टू वीक्स होते हैं। तो ये तो आपको डेली बेसिस पे आप ये कंसेप्ट यूज़ करते हो कि आपके पास एक साल है, उसमें कितने मंथ्स हैं, कितने वीक्स हैं, कितने डेज हैं, तो ये आपको क्लियर होता होगा। आप देखो जैसे मैंने आपको कहा कि हमारे पास कोई भी गिवन ईयर जो होता है उसको हम दो टाइप्स में क्लासीफाई करते हैं। तो कोई भी आपके पास साल दिया होगा हमारे पास, इसको हम दो साल में क्लासीफाई कर सकते हैं। एक तो आपके पास आता है ऑर्डिनरी ईयर, तो एक आ जाता है आपके पास ऑर्डिनरी ईयर और एक आ जाता है आपके पास लीप ईयर। तो इसको लिख रहा हूँ मैं ऑर्डिनरी ईयर, और सेकंड वन आ जाता है आपके पास लीप ईयर। अब लीप ईयर और ऑर्डिनरी ईयर में क्या होता है आपके पास, अगर कोई भी ईयर अगर आपके पास ऑर्डिनरी ईयर है तो आप सिंपली क्या बोल सकते हो, उस साल में हमारे पास कितने डेज होंगे, थ्री सिक्सटी फाइव डेज होंगे। क्यों? क्योंकि उसमें जो फेब होगा वो हमारे पास ट्वेंटी एट डेज का ही होगा, और जो लीप ईयर होता है उसमें थ्री सिक्सटी सिक्स डेज होते हैं हमारे पास। तो ये आपको इतना क्लियर आ गया। मैं फिर से बता रहा हूँ, Calendar में हमारे पास दो टाइप्स के ईयर्स होंगे, एक आपके पास ऑर्डिनरी ईयर होगा और एक अगर आपके पास क्या होगा, लीप ईयर होगा। अब ऑर्डिनरी ईयर्स में हमारे पास थ्री सिक्सटी फाइव डेज होंगे, क्यों? क्योंकि इसमें जो होगा वो फेब कितने के डेज का होगा, ट्वेंटी एट डेज का होगा, और जो आपके पास लीप ईयर है, इसमें फेब कितना होगा, 29 डेज का हो जाएगा। अब नेक्स्ट जो आपके पास कंसेप्ट आता है वो आता है आपके पास लीप ईयर का। तो किस ईयर को हम लीप ईयर बोलते हैं? लीप ईयर सिंपली आप बोलोगे कि ऐसे साल जो हमारे पास किससे डिविजिबल होते हैं, हमारे पास 4 के साथ जो भी ईयर आपके पास डिविजिबल होगा उसको हम लीप ईयर बोलेंगे। बट सिंपल ईयर्स के केस में अगर आपके पास सेंचुरी ईयर आ जाए तो वही भी लिख लेंगे मैं आपके पास, in case of a century year, अगर आपके पास सेंचुरी ईयर अगर आ रहा है तो उसको हम किससे चेक करेंगे, 400 के साथ वो डिविजिबल होना चाहिए। तो it must be divisible by 400, must be divisible by 400, divisible by 400। तो लीप ईयर कौन सा होगा, सबसे पहले जो आपके पास 4 के साथ भी डिविजिबल होगा और 400 के साथ भी होना चाहिए। कौन से केस में, सेंचुरी ईयर। सेंचुरी ईयर आपके पास मतलब जैसे शताब्दी वर्ष आ गया, 100 आ गया, 200 आ गया, 300 आ गया, ये इस टाइप में आपके पास क्या आते हैं, सेंचुरी ईयर। अब 4 से आई होप आपको डिविजिबिलिटी आती होगी कि कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं कि एक नंबर आपके पास पर्टिकुलर 4 के साथ डिविजिबल है या नहीं। तो जैसे मैं नंबर लिख लेता हूँ आपके पास 3 2 4 लिख लिया मैंने आपके पास, और एक लिख लिया 3 2 7 लिख लिया मैंने। तो अगर अब आपको पूछा जाए कि इनमें से आपके पास कौन सा नंबर जो है वो आपके पास 4 के साथ डिविजिबल है, तो आपने क्या चेक करना होता है, लास्ट के 2 डिजिट जो होते हैं आपके पास, इनको आपने चेक करना है। अगर ये आपके पास 4 के साथ डिविजिबल है तो आपके पास वो पर्टिकुलर नंबर आपके पास 4 के साथ डिविजिबल है। जैसे इस केस में क्या आपके पास 24 है, तो 24 आपके पास 4 के साथ डिविजिबल है, तो ये नंबर आपके पास 4 के साथ डिविजिबल है। उसके साथ अगर आपके पास जैसे यहाँ पे क्या लिखा है, लास्ट के 2 डिजिट क्या है 27, तो 27 क्या आपके पास 4 के साथ डिविजिबल है? नहीं, तो ये वाला नंबर आपके पास 4 के साथ डिविजिबल नहीं होता। इसके अलावा जैसे आपके पास 100 आ गया, तो अगर कोई ऐसा नंबर जिसके लास्ट के दोनों डिजिट डबल जीरो हो जाए या मतलब जीरो जीरो है, तो वो भी आपके पास 4 के साथ डिविजिबल होता है। तो अभी तक हमने देखा आपके पास कि एक ईयर को हम दो क्लासीफाई कर सकते हैं, या तो आपके पास वो ऑर्डिनरी ईयर होगा या लीप ईयर होगा। ऑर्डिनरी ईयर में क्या होगा, आपके पास 365 डेज होंगे और लीप ईयर में 366 डेज हो जाएंगे आप। और लीप ईयर को कौन सा ईयर बोलते हैं, जो 4 के साथ डिविजिबल होता है। अगर सेंचुरी ईयर दे रखा है तो वो हम किससे चेक करेंगे, 400 ईयर, 400 के साथ डिविजिबल चेक कर लेंगे। तो ये जितने भी आपको मैं कंसेप्ट बताऊंगा फर्स्ट लेक्चर से एंड तक, आपको फिर जब आपने देखे होंगे ना क्वेश्चन की कोई भी दे दे रखा होगा, आपको डेट दे रखी होगी, उसमें डे निकालना होगा, तो उन सभी के लिए आपके पास ये बेसिक कंसेप्ट है, इसलिए आपको ये बताए जा रहे हैं और इनका आपको क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। तो देखो इसमें आपको बताना है which are the following the leap year, इनमें से कौन सा लीप ईयर है। तो सबसे पहले इसमें हम सेंचुरी ईयर देखेंगे, आपके पास सेंचुरी ईयर नहीं, सेंचुरी ईयर कौन सा था जो सीधे 100, 200, 300 वाला, जैसे ये सेंचुरी ईयर है, ये वाला, ये वाला, तो ये आपके सेंचुरी ईयर आ रहा है। अब आपने क्या चेक कर दिया, अब आपने चेक किया कि लीप ईयर चेक करना, तो मैंने क्या कहा, लीप ईयर के लिए चेक करो कि 4 के साथ डिविजिबल है या नहीं। तो 4 के साथ आप डिविजिबिलिटी चेक करोगे कि लास्ट के 2 डिजिट ये 4 के साथ डिविजिबल हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो आपने देखा 72, लास्ट के दोनों डिजिट जो है आपके पास किससे डिविजिबल हो रहे हैं, 4 के साथ, तो ये आपके पास क्या है, लीप ईयर है, ठीक है। तो एट एटी आ गया, तो आपने देखा 80, 80 क्या है आपके पास, 4 के साथ डिविजिबल होता है, बिल्कुल होता है, तो ये भी आपके पास क्या है, फोर के साथ डिविजिबल होगा तो लीप ईयर है। ट्वेंटी फोर देखा आपने तो ट्वेंटी फोर आपके पास क्या है, लीप ईयर है, बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी फोर आपके पास फोर के साथ डिविजिबल होता है तो ये लीप ईयर है। अब आपके पास सेवनटीन हंड्रेड आ गया, तो आपने चेक करा, अगर आपके पास ऐसे देखोगे कि फोर के साथ डिविजिबल तो हो रहा है बट फोर हंड्रेड के साथ नहीं हो रहा, क्योंकि ये क्या है, सेंचुरी ईयर है, तो आपके पास ये लीप ईयर नहीं है। अब ये भी सेंचुरी ईयर है, तो चेक किया आपने क्या टू थाउजेंड फोर के साथ डिविजिबल, फोर हंड्रेड के साथ डिविजिबल होता है, बिल्कुल होता है, तो ये आपके पास लीप ईयर आ जाएगा। अब ट्वेल्व हंड्रेड भी सेंचुरी ईयर है तो इसको फोर हंड्रेड के साथ चेक करेंगे, बिल्कुल होता है डिविजिबल, तो ये भी आ जाएगा। अब वन थाउजेंड है आपके पास, तो क्या आपके पास वन थाउजेंड फोर हंड्रेड के साथ डिविजिबल होता है? नहीं होता, तो ये आपके पास लीप ईयर नहीं है। उसके बाद ट्वेंटी फोर हंड्रेड दे रखा है आपके पास, तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड आपके पास फोर हंड्रेड के साथ डिविजिबल होता है, बिल्कुल होता है, तो ये आपके पास लीप ईयर आ जाएगा। इसके अलावा जैसे मैं आपको पूछ लेता हूँ आपके पास क्या थर्टीन हंड्रेड आपके पास लीप ईयर है या नहीं है, तो आपने देखा थर्टीन हंड्रेड क्या है, एक सेंचुरी ईयर है, तो सेंचुरी ईयर आपके पास किससे डिविजिबल होना चाहिए, फोर के साथ डिविजिबल, फोर हंड्रेड के साथ डिविजिबल होना चाहिए, तो ये फोर हंड्रेड के साथ डिविजिबल नहीं होता, तो ये आपके पास लीप ईयर नहीं आएगा। सो आई होप आपको बेसिक लीप ईयर कौन सा होता है कौन सा नहीं होता वो आपको क्लासीफाई करना समझ आ गया। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रखा है आपके पास leap year next to one seven nine six, तो सेवनटीन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स का नेक्स्ट लीप ईयर क्या होगा। तो सिंपली आपको पता है लीप ईयर कब आता है, चार साल के बाद आता है, तो सिंपली अगर इसको मैं फोर के साथ ऐड कर दूं तो आपके पास क्या आएगा, एटीन हंड्रेड आएगा। आप एटीन हंड्रेड ऑप्शन देखोगे तो चूज कर लोगे, बट एटीन हंड्रेड आपके पास गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एटीन हंड्रेड है और एटीन हंड्रेड क्या है आपके पास, सेंचुरी ईयर। तो सेंचुरी ईयर है अगर आपके पास, तो सेंचुरी ईयर में हम क्या चेक करते हैं, फोर हंड्रेड के साथ डिविजिबिलिटी चेक करेंगे। और आपने देखा एटीन हंड्रेड जो है आपके पास फोर हंड्रेड के साथ डिविजिबल नहीं है, तो आप क्या बोलोगे कि ये आपके पास लीप ईयर नहीं है। तो फिर आप एडिशनली फोर ऐड कर दोगे तो आपके पास क्या आएगा, एटीन हंड्रेड फोर आ गया। So eighteen hundred four is next leap year to the year seventeen ninety six. तो आपका ये वाला कंसेप्ट भी क्लियर होगा। तो आई होप आपको मैंने जो लीप ईयर कैसे क्लासीफाई करते हैं, किस टर्म्स में होते हैं और कैसे आप आइडेंटिफाई करते हैं वो समझ आ गया। अब हम नंबर ऑफ लीप ईयर जो है उनको फाइंड आउट करेंगे। जैसे आपके पास मैंने पूछा how many leaps leap year in a hundred year, तो सिंपली देखो आपको पहले तो अभी मैं बता रहा हूँ आपके पास कि हंड्रेड ईयर में आपके पास कितने लीप ईयर्स होते हैं। डायरेक्टली आप याद रख सकते हो ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स होते हैं, ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स होते हैं। अब आप पूछेंगे कि कैसे होते हैं, तो मैं आपको वो भी क्लासीफाई करके बता सकता हूँ सिंपली। तो देखो अब आपके पास क्या होगा, हंड्रेड है तो हंड्रेड लीप ईयर चेक करना है, तो मैं क्या सिंपली डिवाइड कर दूंगा, फोर के साथ डिविजिबल कर दूंगा। अब फोर के साथ जब मैंने डिवाइड कर दिया तो मेरे पास कितना गया, ट्वेंटी फाइव। तो अब आप बोलोगे कि ट्वेंटी फाइव आ रहा है तो ट्वेंटी फाइव लिखना चाहिए हमें, बट ट्वेंटी फाइव में आपके पास एक हंड्रेड भी आ रहा है, तो क्या हंड्रेड आपके पास सेंचुरी ईयर है? बिल्कुल सेंचुरी ईयर है, और वो फोर हंड्रेड के साथ डिविजिबल नहीं हो रहा है, इसलिए सिंपली मैंने क्या कर दिया, ट्वेंटी फाइव माइनस वन कर दिया, तो आपके पास कितना आ गया, ट्वेंटी फोर आ गया। सो हंड्रेड ईयर में कितने लीप ईयर्स आ गए, ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स आ गए। तो इसी तरह से आपको पूछा जा सकता है कि जैसे मैं अब आपको पूछता हूँ कि फोर हंड्रेड ईयर में कितने लीप ईयर्स हो जाएंगे, तो आप बोलोगे अगर हंड्रेड में कितने हैं? ट्वेंटी फोर तो ट्वेंटी फोर इंटू फोर कर लो, कितना आ जाएगा सिंपली नाइन्टी सिक्स लीप ईयर्स आप बोल लोगे। बट अगर नाइन्टी सिक्स आप चूज़ करोगे तो नाइन्टी सिक्स आपके पास क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपके पास फोर हंड्रेड में फोर हंड्रेड भी तो आ रहा है ना, वो भी तो लीप ईयर है। तो सिंपली आप बोलोगे कितने आपके पास लीप ईयर होंगे? फोर नाइन्टी सेवन लीप ईयर्स होंगे। तो अब आप बोलोगे कि हम कंफ्यूज हो रहे हैं कि कैसे हमने क्लासीफाई करना है, कोई नंबर लीप ईयर है या नहीं है। तो सिंपल देखो मैं आपको बोल देता हूँ, जैसे हम ले लेते हैं एक सिंपल नंबर ले लेते हैं आपके पास, जैसे मान लेते हैं आपको नंबर ले लेते हैं आपके पास वन थाउजेंड ईयर, ठीक है। वन थाउजेंड ईयर्स में हमने देखने कितने नंबर ऑफ लीप ईयर्स हैं, ठीक है। ये कंसेप्ट है आपको कि एक हज़ार साल में आपके पास कितने लीप ईयर्स हैं। तो सिंपली यहाँ पे चेक कर लो आपके पास, सबसे पहले इसको क्या चेक करेंगे मैं, वन थाउजेंड ईयर्स हैं तो हंड्रेड ईयर में कितने होते हैं, ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स होते हैं, तो वन थाउजेंड में कितने हो जाएंगे, टू फोर्टी हो जाएंगे। अब टू फोर्टी, अब इसमें हम देखेंगे कि आपके पास कौन सा सेंचुरी ईयर है जो आपके पास लीप ईयर है। तो इसमें आपके पास एक सेंचुरी ईयर फोर हंड्रेड है और एक सेंचुरी ईयर एट हंड्रेड है, तो दो ही ईयर्स आ गए, तो टू फोर्टी प्लस टू कितना आएगा, two forty two, two forty two leap years आपके पास इस इस थाउजेंड ईयर में आ गए। इसी तरह से देखो, जैसे आपको मैं पूछ लेता हूँ कि थ्री हंड्रेड ईयर्स में कितने लीप ईयर्स होंगे, तो अब आप देख बोल देखो हम क्वेश्चन लिखते हैं, थ्री हंड्रेड में चेक कर लेते हैं, सिक्स हंड्रेड ईयर्स में चेक कर लेते हैं, उसके बाद हम एट हंड्रेड में चेक कर लेते हैं कितने लीप ईयर्स हो जाएंगे आपके पास, फिर हम चेक कर लेते हैं आपके पास टू हंड्रेड ईयर्स में। तो इतने ईयर्स अगर हम चेक कर लेते हैं तो आपको आइडिया आ जाएगा कि कितने लीप ईयर्स होंगे। तो सबसे पहले देखो बेसिक हमने ये याद रखना है कि हंड्रेड ईयर्स में आपके पास ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स होते हैं। ये तो आपके पास क्या है, मतलब बेसिक चीज़ है ये आपके पास। अब देखो थ्री हंड्रेड है तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, ट्वेंटी फोर इंटू थ्री कर लूंगा, क्योंकि हंड्रेड ईयर में ट्वेंटी फोर होते हैं तो थ्री, तो कितना आ गया आपके पास सेवेंटी टू। अब मैं चेक करूंगा क्या इस थ्री हंड्रेड में कोई सेंचुरी ईयर ऐसा है जो लीप ईयर है, तो इसमें सेंचुरी ईयर्स क्या है, हंड्रेड है, टू हंड्रेड है और थ्री हंड्रेड है। तो कोई भी सेंचुरी ईयर ऐसा नहीं है जो क्या है आपके पास लीप ईयर है, तो सिंपली आपके पास सॉल्यूशन कितना आएगा सेवेंटी टू। तो अगर आपको पूछा जाए कि थ्री हंड्रेड ईयर्स में कितने लीप ईयर्स हैं तो आप बोल सकते हो सेवेंटी टू लीप ईयर्स हैं। तो ये क्लियर हो गया। अब हम सिक्स हंड्रेड ईयर्स में चेक करते हैं, तो सिक्स हंड्रेड को क्या लिख सकता हूँ मैं, हंड्रेड इंटू सिक्स, तो मतलब ट्वेंटी फोर इंटू सिक्स। तो अगर कैलकुलेशन आपकी वीक है तो कैसे कर लो, ट्वेंटी फोर इंटू फाइव कितना आ गया वन ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फोर, तो वन फोर्टी फोर आ गया। अब इसके बाद सिक्स हंड्रेड है तो मैंने वही कंसेप्ट बताया कि अब सिक्स हंड्रेड में ऐसा सेंचुरी ईयर देखो जो आपके पास लीप ईयर है, तो ऐसा सेंचुरी ईयर क्या है इसमें जो लीप ईयर होगा वो फोर हंड्रेड है, सिंपली प्लस वन कर दो, क्या आ गया वन फोर्टी फाइव लीप ईयर्स आ गए। तो आई होप आपको ये कैसे कैलकुलेट करने हैं वो समझ आ गया। अब एट हंड्रेड आ गया, तो एट हंड्रेड में हम कैसे चेक करेंगे, सबसे पहले हम ट्वेंटी फोर इंटू एट कर लेंगे, तो ट्वेंटी फोर इंटू एट कर लेंगे तो ट्वेंटी के साथ कर लेंगे तो आपके पास आ जाएगा वन सिक्सटी और थर्टी टू, तो वन नाइन्टी टू तो आ गया आपके पास सिंपली हंड्रेड में ट्वेंटी फोर होते हैं, तो उसी तरह से आपके पास यूनिटी मेथड यूज़ कर लिया। अब एट हंड्रेड जो ईयर है इसमें देखूंगा मैं कौन कौन से सेंचुरी ईयर आपके पास लीप ईयर है। एक 400 भी है, 800 भी है, तो कितने आ रहे हैं, दो साल आ रहे हैं, तो सम कर लो तो क्या आ गया आपके पास 194 लीप ईयर्स आपके पास आ गए। इसी तरह से मैं अगर आपको 200 में पूछता हूँ तो 100 में 24 और 200 में कितने आ जाएंगे आपके पास 48 ईयर्स। तो 48 ईयर्स। अब इसमें आप चेक करोगे कोई ऐसा सेंचुरी ईयर है जो लीप ईयर है, नहीं है। क्यों? क्योंकि 200 में 100 और 200 आता है, दोनों सेंचुरी ईयर लीप ईयर नहीं है। तो सिंपली आपके पास क्या आएगा, 48 लीप ईयर्स आ गया आपके, ठीक है। अब आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओगे कि आपके पास 700 ईयर्स में कितने लीप ईयर्स होते हैं, 700 ईयर्स में कितने लीप ईयर्स होते हैं। उसके बाद आप बताओगे 1300 ईयर्स में कितने आपके पास लीप ईयर्स होते हैं। उसके बाद आप बोलोगे 1600 ईयर्स में कितने आपके पास लीप ईयर्स होते हैं। तो ये तीन क्वेश्चन के आंसर जो है आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि 700 ईयर में कितने लीप ईयर होंगे, 1600 ईयर में कितने लीप ईयर होंगे और 1300 ईयर में कितने आपके पास लीप ईयर्स होंगे। ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा। तो ये आपके पास कंसेप्ट जो है, ये आई होप आपको ये वाला कंसेप्ट समझ आ गया। अब इसके बाद आ जाता है आपके पास, जैसे मैं आपको बोल देता हूँ कि मुझे बता दीजिए 75 ईयर्स में मेरे पास कितने लीप ईयर्स होंगे। अभी तक तो हमने 100 से अबो देख लिया, अगर 100 से बिलो पूछ जाए तो कितने ईयर्स होंगे। तो सिंपली इसमें क्या यूज़ कर लोगे आप, सिंपली 75 को आप 4 के साथ डिवाइड कर लीजिए। तो 75 को जब मैंने 4 के साथ डिवाइड कर लिया तो 18 के साथ तो आ गया आपके पास क्या 72, तो आप बोलोगे सेवन एटीन पॉइंट सेवन फाइव। अब आपने इसमें खाली जो नंबर है इस पर फोकस रखना है, जो आपके पास डेसिमल के बाद में नंबर है उसको आप एलिमिनेट कर सकते हो। तो अब अगर आपको आप पूछा जाए कि 75 ईयर्स में कितने लीप ईयर्स हैं, तो आप सिंपली उसको 4 के साथ डिविजिबल कर दो, जो नंबर आएगा वो आ जाएगा आपके पास 18। हम डेसिमल को क्या करेंगे, इग्नोर करेंगे, तो आप बोलोगे 18 लीप ईयर्स है। इसी तरह से मैं पूछ लेता हूँ आपके पास 64 ईयर्स में कितने लीप ईयर्स हैं आपके पास, तो 64 को आप सिंपली क्या कर लोगे, 4 के साथ डिवाइड कर लोगे, तो कितना जाएगा आपके पास 16। तो आप सिंपली बोलोगे कि आपके पास कितने लीप ईयर्स आ गए, 16 लीप ईयर्स आ गए। सो 16 लीप ये मेंशन कर देते हैं, ऐसे आप कंफ्यूज हो जाओगे वरना। अब इसके बाद जैसे मान लीजिए मैं आपको एक और क्वेश्चन पूछ लेता हूँ कि आपको मैं पूछ लेता हूँ 45 ईयर्स में कितने लीप ईयर्स होंगे, तो आप सिंपली 45 को 4 के साथ डिवाइड करोगे तो 11 के साथ 44 आ गया, तो सिंपली आप बोलोगे कि इतने आगे 11, क्योंकि डेसिमल वाले को तो हमने इग्नोर कर देना है, तो आपके पास कितने आ गया 11 लीप ईयर्स आ गए। अब ये तो देखा, सबसे पहले हमने देखा 100, 200, 300, 400 ईयर्स में कितना आ गए, उसके बाद हमने 100 से लेस देन देख लिया। अगर मान लीजिए आपको पूछ लेता है कि 143 ईयर्स में कितने लीप ईयर्स हैं आपके पास, तो अब आप क्या कर लोगे, सिंपली आप देखोगे इसमें आप क्या लिख सकते हो, इसको आप लिख सकते हो 100 ईयर प्लस 43 ईयर्स, ठीक है। अब 100 ईयर में कितने आपके पास लीप ईयर होते हैं, तो 100 मैंने आपको सिंपली जनरल टर्म बता रखी है कितने होते हैं 24, और उसके बाद 43 आ रखा है, तो 43 को आप 4 के साथ डिवाइड कर लो, कितना आएगा 10 के साथ तो कंप्लीटली डिवाइजिबल हो जाएगा, फिर डेसिमल में आएगा 10.75, तो 75 को हम इग्नोर कर देंगे 0.75 को, तो हम सिंपली लिख लेंगे 10, तो 10 प्लस क्या कर लिया आपने, टेन प्लस ट्वेंटी फोर तो कितना आ गया आपके पास, थर्टी फोर लीप ईयर्स आ गए, ठीक है। इसी तरह से आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओगे कि आपके पास थर्टी एट ईयर्स में कितने लीप ईयर्स होते हैं, ठीक है, और सेवेंटी नाइन ईयर्स में आपके पास कितने लीप ईयर्स होंगे। ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा, ऐसे आपको मैं समझूंगा कि आपको समझ आ गया। अब मान लीजिए मैं आपको एक और गिवन ईयर दे देता हूँ, इसमें पूछ लेता हूँ कि आपके पास कितने जो है वो लीप ईयर्स होंगे। बड़ा सा नंबर लेते हैं आपके पास फोर थर्टी सिक्स ईयर्स देखते हैं आपके पास। तो अब फोर थर्टी सिक्स को मैंने क्या कहा, आप कैसे देखोगे इसको, आप देख लोगे इसको कि ये आपके पास क्या है, फोर हंड्रेड प्लस थर्टी सिक्स है। अब फोर हंड्रेड ईयर में आपके पास कितने लीप ईयर होते हैं, सिंपली आपको मैंने बताया कितने होते हैं, हंड्रेड इंटू फोर मतलब ट्वेंटी फोर इंटू फोर कर लो तो नाइन्टी सिक्स आ गया। उसके बाद इसमें चेक करना है आपने कौन सा सेंचुरी ईयर लीप ईयर है, तो फोर हंड्रेड वाला ही आ गया, तो प्लस वन आ गया, तो नाइन्टी सेवन तो आपके पास आ गए फोर हंड्रेड ईयर में ही। अब थर्टी सिक्स को फोर के साथ डिवाइड कर लो, तो थर्टी सिक्स को जब आपने फोर के साथ डिवाइड कर दिया तो नाइन के साथ आपके पास ये कंप्लीटली डिविजिबल हो गया। सो नाइन्टी सेवन प्लस नाइन आप कर लोगे, सो नाइन्टी सेवन प्लस नाइन आपने कर लिया तो कितने आ गए आपके पास, वन हंड्रेड सिक्स लीप ईयर्स आ गए। तो ये था आपके पास पूरा डिस्कशन किसके अबाउट, लीप ईयर्स के बारे में। तो आई होप आपको बेसिक लीप ईयर क्या होता है, किस तरह से आपको क्लासीफाई करते हैं, वो मैंने आपको सभी चीज़ें बता दी। अब नेक्स्ट टाइप आती है आपके पास ऑड डेज। तो अब क्या चीज़ है आपके पास ऑड डेज, अब ऑड डेज समझते हैं आपके पास। ऑड डेज होता है आपके पास कोई भी गिवन डेज दे रखे हैं आपके पास, नंबर ऑफ डेज दे रखे हैं। अब उन नंबर ऑफ डेज को हम जब क्या किस में चेंज करेंगे, वीक्स में चेंज करेंगे, और उसके बाद आपके पास क्या रिमाइंडर रह जाएगा उसी को हम क्या बोलेंगे, ऑड डेज बोलेंगे, ठीक है। जैसे आपको समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं ले लेता हूँ, आपके पास टेन डेज हैं, तो अब मैं पूछ लेता हूँ आपके पास कि टेन डेज में आपके पास कितने ऑड डेज होंगे। तो सिंपली आप ऑड डेज, एक वीक में कितने डेज होते हैं आपके पास, सेवन होते हैं, तो सिंपली सेवन के साथ डिवाइड कर लोगे, तो सेवन इंटू वन कितना आ गया, सेवन, तो कितना रिमाइंडर रह गया आपके पास, थ्री। तो आप बोलोगे कि टेन डेज में आपके पास थ्री ऑड डेज होते हैं। आपने यहाँ पे जैसे लीप ईयर के केस में हम क्या कर रहे थे, रिमाइंडर को इग्नोर कर रहे थे, यहाँ पे आपने रिमाइंडर ही रखना है आपके पास। तो सिंपली आप देख सकते हो ऑड डेज की डेफिनेशन लिख रखी है कि the total number of days left after converting any given number of days into weeks are called as odd days. तो मतलब टेन डेज दे रखा था आपके पास, तो टेन डेज को आप क्या बोल सकते हो, वन वीक। अब एक वीक को कन्वर्ट करने के बाद आपके पास फिर कितने डेज रह रहे हैं, थ्री डेज, तो थ्री डेज। अब ये जो थ्री डेज हैं यही आपके पास क्या है, ऑड डेज हैं। तो आई होप आपको ऑड डेज कैसे कन्वर्ट करते हैं आपको ये समझ आ गया। अब जैसे देखो, मान लीजिए मैं आपको एक और नंबर लिख लेता हूँ, आपको पूछ लेते हैं कि इसमें कितने ऑड डेज हैं। सो सिंपली मैं बोलता हूँ थर्टी फोर डेज में कितने ऑड डेज होंगे आपके पास।
तो आपने देखा थर्टी फोर, तो सिंपली आप चेंज कर लोगे कि किसमें वीक बन रहे हैं, डिवाइड बाई सेवन कर लिया तो फोर के साथ तो ट्वेंटी एट आ गया। तो आपने बोला simple four weeks plus six days. अब ये जो सिक्स डेज आपके पास वीक में चेंज नहीं हो रहे, इसी को हम क्या बोलेंगे, ऑड डेज बोलेंगे। तो आई होप आपको ऑड डेज क्लासीफाई करना समझ आ गया। तो इस तरह से हम एक और नंबर देख लेते हैं, फिर हम आगे क्वेश्चन जो है वो प्रैक्टिस कर लेते हैं। अब आ गया आपके पास 94 डेज। अब 94 डेज आ गया। अब आप 94 डेज को कन्वर्ट करोगे, सबसे पहले कैसे कन्वर्ट करोगे, हम इसको क्या कर लेंगे, सेवन के साथ डिविजिबल कर लेंगे। तो सेवन के साथ जब हम डिवाइड कर लेंगे तो थर्टीन इंटू सेवन आ गया नाइन्टी वन। तो थर्टीन वीक्स तो आपके पास पूरे इसको क्या हो रहे हैं, मतलब कन्वर्ट हो रहे हैं। और उसके बाद आपके पास कितने डेज बच रहे हैं, थ्री डेज बच रहे हैं, आपके पास रिमाइंडर थ्री आ रहा है। और ये जो आपके पास रिमाइंडर थ्री डेज है, इसी को हम क्या बोलेंगे, ऑड डेज बोलेंगे। तो आई होप आपको ऑड डेज का कंसेप्ट समझ आ गया। इसी तरह से अब आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपके पास हंड्रेड डेज में कितने ऑड डेज होंगे। उसके बाद आप बता दीजिएगा आपको कि थ्री सिक्सटी फाइव डेज में कितने आपके पास ऑड डेज होंगे। अब इसको देखो, मैं हंड्रेड डेज का बता दीजिएगा, इसके बाद मैं आपको एक और कन्वर्जन जो है बता देता हूँ। अब आपको पता है मैंने जब ईयर समझाया था कि एक जो भी गिवन ईयर होगा, या तो वो आपके पास क्या होता है, नॉर्मल ईयर होगा, या तो हमारे पास वो नॉर्मल ईयर होगा, या क्या होगा आपके पास लीप ईयर होगा। अब आपको पता है एक नॉर्मल ईयर में कितने डेज होते हैं आपको, नॉर्मल ईयर में आपको पता है कितने डेज होते हैं, थ्री सिक्सटी फाइव डेज होते हैं। तो लिख लेते हैं आपके पास थ्री सिक्सटी फाइव डेज। और जो लीप ईयर होता है इसमें कितने डेज होते हैं, थ्री सिक्सटी सिक्स डेज होते हैं। तो अगर मैं आपको पूछूं एक नॉर्मल ईयर में कितने लीप ईयर्स होंगे, सॉरी ऑड डेज होंगे, तो एक नॉर्मल ईयर में आपके पास एक ऑड डेज होता है। कैसे, आप इसको सेवन के साथ डिविजिबल कर दीजिए, थ्री सिक्सटी फोर तो आपके पास कंप्लीट डिविजिबल होता है, तो आपके पास एक ऑड डे आता है। तो अगर आपको कभी भी पूछा जाए कि एक नॉर्मल ईयर में कितने ऑड डेज होते हैं, तो वन ऑड डेज होता है। तो अगर नॉर्मल ईयर में एक होता है तो लीप ईयर में कितना होगा, क्योंकि ट्वेंटी नाइन की फेब हो जाएगा, तो सिंपली कितने हो जाएंगे, टू ऑड डेज हो जाएंगे। ठीक है, कितने ऑड डेज हो जाएंगे, टू ऑड डेज हो जाएंगे। अब ये जो ऑड डेज आ रहा है आपके पास, ये ऑड डेज आ रहा है, इसकी आपके पास कभी-कभी मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू भी पूछ लेता है कि मिनिमम कितने ऑड डेज होते हैं और मैक्सिमम कितने हो सकते हैं आपके पास। सो मैक्सिमम कितने हो सकते हैं। तो आपने देखा एक भी कोई, जैसे मैं आपको बोलता हूँ सेवन है, तो सेवन में आपके पास सेवन डेज में कितने ऑड डेज होंगे, जीरो हो जाएगा, क्योंकि सिंपली सेवन को सेवन से डिविजिबल कर लोगे तो वीक में चेंज हो जाएगा। तो मिनिमम वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो। अगर आपके पास क्या आ रहा है, अब आपके पास जैसे मैं नंबर लेता हूँ सिक्स, तो अब इसको मैं सेवन के साथ डिविजिबल कर लेता हूँ तो आपके पास क्या आ जाएगा, रिमाइंडर सिक्स ही रह जाएगा। तो सेवन लिख लूंगा तो आपके पास वो कंप्लीटली वीक में चेंज हो जाएगा। तो मैक्सिमम डेज जो आपके पास वीक्स में कन्वर्ट नहीं हो सकते वो क्या होते हैं, सिक्स। तो आप सिंपली बोलते हो कि जो मिनिमम वैल्यू होती है ऑड डेज की वो जीरो होती है और मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, सिक्स होती है। और ये भी आगे आपको पता चल गया कि नंबर ऑफ डेज को वीक्स आपके पास ऑड डेज कैसे बनाते हैं और एक ऑर्डिनरी ईयर और लीप ईयर में कितने डेज होते हैं। इसके अलावा देखो अगर कभी भी आपके पास क्वेश्चन में गिवन ईयर में अगर आपको जीरो दे दिया, अगर आप ऑड डेज कैलकुलेट कर रहे हो तो आपके पास जीरो आंसर आ गया, तो उसका डायरेक्ट मीनिंग होता है कि आपके पास कौन सा डे आ गया, संडे। वन आ गया तो मंडे, टू आ गया तो ट्यूसडे, थ्री आ गया तो वेडनेसडे, फोर आ गया तो थर्सडे, फाइव आ गया तो फ्राइडे और सिक्स आ गया तो सैटरडे, ठीक है। इसके बाद देखो आगे हम क्वेश्चन देखेंगे, आपके पास क्वेश्चन में आपके पास आफ्टर पूछ सकता है या बिफोर पूछ लेगा। तो जब कभी भी आफ्टर पूछेगा उसका मतलब आपको होगा प्लस करना है आपने, मतलब आगे पूछेगा, आगे आपके पास डेज निकालना होगा, और बिफोर पूछेगा तो आपने सिंपल क्या कर लेना, सब्ट्रैक्ट कर लेना है। तो जितने और डेज आए और डेज के अकॉर्डिंग मैंने आपको डेज भी क्लासीफाई करके बता दिए। देखो अब आ रहा है फर्स्ट क्वेश्चन, अब बोल रहा है टुडे इज फ्राइडे, आज फ्राइडे है, which day of the week will be after hundred days. तो आफ्टर आ गया तो हम सिंपली क्या करेंगे, प्लस करेंगे। अब अगर आज फ्राइडे तो हंड्रेड डेज के बाद कौन सा आपके पास डे होगा, तो सिंपली मैं हंड्रेड डेज को किसमें चेंज कर लेता हूँ, और डेज में चेंज कर लेता हूँ। तो सेवन के साथ डिवाइड कर लिया तो फोर्टीन के साथ, तो मतलब फोर्टीन वीक्स आ गया। तो कितने और डेज आ गए आपके पास, टू और डेज आ गया, ठीक है। अब टू और डेज आ गया, गिवन डे आपके पास क्या है, फ्राइडे है, तो फ्राइडे में आप दो और डेज ऐड कर लोगे, ठीक है, दो और डेज ऐड कर लोगे। अब फ्राइडे है तो नेक्स्ट डे क्या आ गया, सैटरडे, उसके नेक्स्ट डे क्या आ गया, संडे, तो संडे आपके पास कौन सा ऑप्शन है, डी पार्ट है, तो ये आपके पास इसका करेक्ट सॉल्यूशन हो जाएगा। मैं फिर से बता रहा हूँ मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने सबसे पहले आपके पास हंड्रेड डेज में आपके पास ऑड डेज चेक किए कि आपके पास कितने नंबर ऑफ ऑड डेज आ रहे हैं, तो टू ऑड डेज आ रहे थे। अब आफ्टर दे रखा है तो हम आगे देखेंगे ना, आपके पास आफ्टर मतलब आगे, तो बाद में मतलब आफ्टर का आगे सिंपली। तो देखो अब फ्राइडे दे रखा तो अब दो ऑड डेज आ रहे थे, तो फ्राइडे का नेक्स्ट क्या आ जाएगा, सैटरडे, और उसका नेक्स्ट क्या आ गया, संडे, तो सिंपल संडे इसका सोल्यूशन हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है टुडे इज संडे, अगर आज संडे है तो which day of the week before 93 days, तो बिफोर आ रहा है तो मतलब सिंपली आपके पास क्या आ गया, नेगेटिव आ गया, मतलब माइनस कर लेंगे हम। तो 93 डेज में हम सबसे पहले ऑड डेज क्लासीफाई करते हैं, कितने होंगे, तो सबसे पहले 91 तो कंप्लीटली डिविजिबल होगा 13 के साथ, तो 13 वीक्स, और ऑड डेज कितने आ रहे हैं आपके पास, टू ऑड डेज आ रहे हैं, क्योंकि टू ही तो हमारे पास क्या आ रहा है, रिमाइंडर आ रहा है। सो टू अब हमारे पास रिमाइंडर आ रहा है, हमारे पास गिवन डे क्या था, संडे था। अब संडे में से हम दो दिन को क्या कर लेंगे, दो ऑड डेज को सेपरेट कर लेंगे। संडे से पहला दिन क्या आ गया, सैटरडे, उससे पहला दिन क्या आ गया, फ्राइडे। तो फ्राइडे कौन सा ऑप्शन है आपके पास, बी ऑप्शन है, तो फ्राइडे आ गया आपके पास इसका करेक्ट सॉल्यूशन। तो आई होप आपको बेसिक आइडिया आ गया ऑड डेज क्या होता है, कैसे उनको क्लासीफाई करते हैं। अब आता है odd days in a century year. अब सेंचुरी ईयर्स में जैसे हमने लीप ईयर देखे थे कितने होते हैं, उस तरह से हम ऑड डेज चेक करेंगे। तो हंड्रेड ईयर आ रखा है आपके पास, तो डायरेक्टली आप बोलोगे कितने ऑड डेज होते हैं आपके पास, फाइव। टू हंड्रेड ईयर दे रखे हैं तो कितने ऑड डेज होते हैं, थ्री। थ्री हंड्रेड ईयर्स दे रखे हैं तो कितने ऑड डेज होते हैं आपके पास, वन। और फोर हंड्रेड ईयर्स दे रखे हैं तो कितने ऑड डेज होंगे हमारे पास, जीरो। अब आप बोलोगे कि ये कैसे आ जाता है टर्म, तो इसका अगर आपको चाहिए प्रूफ तो मैं आपको प्रूफ भी दे देता हूँ। अब हंड्रेड ईयर में आपको मैंने सिंपली बताया कि आपके पास कितने लीप ईयर्स होते हैं। हंड्रेड ईयर में आपके पास हंड्रेड ईयर्स में आपके पास कितने लीप ईयर्स होते हैं? ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स होते हैं आपके पास, ठीक है, इतना पता है। अब हंड्रेड ईयर में अगर ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स हैं तो ऑर्डिनरी ईयर कितने हो जाएंगे? सेवेंटी सिक्स क्या आ जाएंगे आपके पास, ऑर्डिनरी ईयर्स आ जाएंगे। इतना समझ आ गया। अब मैंने जस्ट आपको पाँच मिनट पहले ही बताया होगा या दो मिनट पहले कि अगर ऑर्डिनरी ईयर है तो उसमें ऑड डेज कितने होते हैं? वन होते हैं। तो सिंपली सेवेंटी सिक्स ऑड ईयर्स में कितने ऑड डेज होंगे? सेवेंटी सिक्स ऑड डेज हो जाएंगे। उसके बाद एक लीप ईयर में कितने ऑड डेज होते हैं? दो। तो दो ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स में कितने ऑड डेज होंगे? फोर्टी एट। अब सिंपली इन दोनों को या तो आप सम कर सकते हो या डायरेक्टली यहाँ से चेक कर सकते हो कि कितने ऑड डेज आ रहे हैं। अब आपको पता है सेवेंटी सिक्स तो मतलब सेवेंटी तो डिविजिबल हो गया, तो सिक्स ऑड डेज आ गए। उसके बाद फोर्टी नाइन आता तो यहाँ पे भी कितने आ गए? सिक्स आ गया, ठीक है। अब दोनों का सम कितना आ गया? ट्वेल्व। अब ट्वेल्व जो है सेवन के साथ डिविजिबल होता है, बिल्कुल डिविजिबल होता है। तो कितने डेज आ जाएंगे आपके पास? वन वीक और फाइव डेज। तो आपके पास कितने ऑड डेज आ गए? फाइव ऑड डेज आ गए। इसी तरह से आप टू हंड्रेड के भी चेक कर सकते हो, थ्री हंड्रेड के भी चेक कर सकते हो, फोर हंड्रेड के भी चेक कर सकते हो। अब देखो नेक्स्ट अगर मैं आपको पूछ लेता हूँ कि फाइव हंड्रेड ईयर में कितने आपके पास ऑड डेज होते हैं, तो सिंपली देखो फाइव हंड्रेड को मैं क्या लिख सकता हूँ आपके पास? सो फाइव हंड्रेड को मैं लिख सकता हूँ फोर हंड्रेड प्लस हंड्रेड। अब फोर हंड्रेड क्या होता है आपके पास? ऐसा ईयर होता है या मतलब ऐसा लीप ईयर होता है जिसमें आपके पास कितने ऑड डेज होते हैं? जीरो सेंचुरी ईयर आ गया तो मतलब जीरो हो गए, तो फोर हंड्रेड में जीरो आ गए। अब हंड्रेड में कितने होते हैं? फाइव। सिंपली आप बोलोगे कि फाइव हंड्रेड ईयर में कितने ऑड डेज हो जाएंगे? फाइव ऑड डेज आ जाएंगे, ठीक है। इसी तरह से अगर आपको सिक्स हंड्रेड पूछा जाए तो सिक्स हंड्रेड को आप क्या बोल सकते हो? फोर हंड्रेड प्लस टू हंड्रेड। अब फोर हंड्रेड में तो कोई भी नहीं होता, अब टू हंड्रेड में कितने आते हैं? थ्री। सो सिक्स हंड्रेड ईयर्स में कितने ऑड डेज आ जाते हैं आपके पास? थ्री ऑड डेज आ जाते हैं। इस तरह से अगर आपको सेवन हंड्रेड ईयर आ जाए तो सेवन हंड्रेड ईयर को क्या लिख सकते हो आप? सेवन हंड्रेड ईयर को आप लिख सकते हो फोर हंड्रेड प्लस थ्री हंड्रेड। तो फोर हंड्रेड में तो कोई ऑड डेज होगा नहीं। अब थ्री हंड्रेड में कितने ऑड डेज होंगे? वन। सिंपली आप बोल सकते हो वन ऑड डेज हो जाएंगे। उसी तरह से अगर आपको एट हंड्रेड ईयर्स पूछा जाए तो एट हंड्रेड ईयर क्या होता है आपके पास? फोर हंड्रेड प्लस फोर हंड्रेड, तो दोनों में जीरो जीरो आ गया, तो सिंपली कितने ऑड डेज आ गए? जीरो ऑड डेज आ गए। तो सिंपली आप जैसे भी अगर आपको कोई भी ईयर दे रखा होगा तो यहाँ से आप एक चीज़ बता सकते हो कि कोई भी अगर आपके पास मल्टीपल है फोर हंड्रेड का, मल्टीपल ऑफ फोर हंड्रेड है तो उसमें कितने ऑड डेज होते हैं? जीरो ऑड डेज होंगे। तो zero odd days, zero odd days. ये चीज़ आप याद रख लीजिएगा कि ये वाली चीज़ कि हंड्रेड ईयर में आपके पास फाइव ऑड डेज होते हैं, टू हंड्रेड ईयर्स में आपके पास थ्री, थ्री हंड्रेड ईयर्स में वन और फोर हंड्रेड ईयर में जीरो। सो इस तरह से आपको चेक कर लिया। अब देखो यहाँ पे अगर मैं आपको मान लीजिए पूछ लेता हूँ आपके पास 2200 ईयर्स में आपके पास कितने ऑड डेज हो जाएंगे? तो आप सिंपली इसको क्या लिख सकते हो, 400 के टर्म्स में क्लासीफाई कर दो ना इसको, तो आप लिख सकते हो इसको 2000 प्लस 200। अब 2400 का मल्टीपल है तो इसमें कोई ऑड डेज होगा नहीं। अब 200 में कितने आते हैं, 100 में 5 और 200 में आगे 3, तो सिंपली आप बोल सकते हो कितने आगे 2200 ईयर में odd days, 300 odd days, sorry 3 odd days आपके पास आ गए। इसी तरह से अब आपको मैं क्वेश्चन देता हूँ, आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ये बताना है कि 1900 ईयर्स में कितने ऑड डेज होते हैं, 1900 ईयर्स में कितने आपके पास ऑड डेज होते हैं। उसके बाद आपको मैं 2900 में कितने ऑड डेज होते हैं। सो नेक्स्ट वैल्यू आपको मैं बोल देता हूँ, आपको 4300 में आपके पास कितने ऑड डेज होते हैं। तो ये सभी जितने भी आपको मैं ये क्वेश्चन दे रहा हूँ, ये आप कमेंट सेक्शन में या तो कमेंट करके बता दीजिएगा, इससे मुझे समझ आ जाएगा कि आपको क्वेश्चन जो भी ये टॉपिक है ये पूरा क्लियर हो गया। अब इसके बाद देखो क्वेश्चन पूछ रहा है the last day of the century leap year will be. तो जब कभी भी लास्ट डे अगर आपके पास क्वेश्चन में आ गया तो इसका सिंपली मतलब है आपके पास क्या पूछ रखा है, आपको ऑड डेज पूछ रखे हैं, ठीक है। अब सेंचुरी लीप ईयर है तो सेंचुरी लीप ईयर क्या होता है आपके पास, या तो 400 आ जाएगा या 800 आ गया, इसी के मल्टीपल आ जाएंगे। तो सिंपली मैं 400 ले लेता हूँ। तो लास्ट डे आ गया तो मतलब क्या पूछ रखा आपको, 31 दिसंबर 400 या 2000 ही ले लो आपके पास, इसमें आपके पास कौन सा डे था। तो अब आपको अभी मैंने डेज निकालने बताया नहीं रखे, कोई इशू नहीं है। अब आपको पता है 400 का मल्टीपल है तो इसमें कितने और डेज होते हैं, 0 और डेज होते हैं। अब 0 ऑड डेज हैं तो मैंने देखो आपको क्लासीफाई किया कि 0 पे आपके पास अगर कभी भी वैल्यू 0 आएगी तो उस दिन कौन सा डे होता है, संडे होता है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने आपको बता दिया, तो 0 ऑड डेज आ रहे हैं तो सिंपल आपके पास सोल्यूशन क्या आ जाएगा, संडे। तो 0 आ रखा है तो आपके पास क्या आ गया सोल्यूशन, सीधे संडे डायरेक्टली आपके पास इसका करेक्ट सोल्यूशन हो गया। इसी तरह से नेक्स्ट देखते हैं, अब आपके पास पूछ रखा कि how many odd days there are in 71 days. तो 71 डेज में कितने ऑड डेज होंगे, सिंपली 71 को 7 के साथ डिवाइड कर लीजिए, 10 वीक्स तो कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा, 1 आ जाएगा आपके पास रिमाइंडर, तो सिंपली आप बोल सकते हो 1 ऑड डेज आपके पास आ जाएंगे। इसके बाद देखो आपको पूछ रखा है find the number of odd days in 48 years. तो 48 ईयर्स को कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं हम, तो सबसे पहले मैं चेक करता हूँ इसमें कितने लीप ईयर्स होंगे। तो 48 डिवाइड बाई 4 मतलब आपके पास 12 लीप ईयर्स हैं और आपके पास 36 ऑर्डिनरी ईयर्स हैं। इतना समझ आ गया ये कैसे क्लासीफाई कर रखा हमने ऑलरेडी ये देख लिया। अब एक लीप ईयर में 2 ऑड डेज होते हैं तो इंटू 2 कर लिया तो टोटल कितने डेज आ गए आपके पास, 24 ऑड डेज आ गए। और उसके बाद एक ऑर्डिनरी ईयर में एक ऑड डे होता है तो थर्टी सिक्स आ गया। सो अब सिंपली यहाँ पे डेज आ रहे हैं तो इनको मैं सेवन से डिविजिबल चेक कर डिविजिबल कर सकता हूँ, तो या डायरेक्टली चेक कर लेता हूँ। ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी वन तो कंप्लीट डिविजिबल हो गया, तो कितने ऑड डेज आ गए, थ्री यहाँ पे आ गए। और thirty five, thirty five complete divisible होता है तो कितना ऑड डेज आ गया आपके पास, वन। तो थ्री प्लस वन कितना आ रखा है आपके पास, फोर। सो फोर आपके पास इस क्वेश्चन का करेक्ट सॉल्यूशन आ गया। इसी तरह से आपके पास, सॉरी ये नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा कि फोर्टी नाइन ईयर्स में आपके पास कितने ऑड डेज होते हैं, तो ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है the number of odd days in a non leap year. अब आपके पास कोई नॉन लीप ईयर नहीं है, तो नॉन लीप ईयर कौन सा ईयर आ गया आपके, सिंपली ऑर्डिनरी ईयर आ गया। ऑर्डिनरी ईयर में आपके पास कितने ऑड डेज होते हैं, वन, तो वन इसका डायरेक्ट सॉल्यूशन आ गया। <coughs> सो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है कि how many odd days in one thousand year. तो सिंपली मैंने आपको क्या बताया, इसको कैसे चेक कर लो, फोर हंड्रेड के टर्म्स में चेक कर लो क्या आ रहा है आपके पास नंबर, एट हंड्रेड प्लस टू हंड्रेड, तो एट हंड्रेड में तो आपके पास जीरो ऑड डेज हो जाएंगे। अब टू हंड्रेड में कितना आता है, हंड्रेड में फाइव, टू हंड्रेड में थ्री, सिंपली आप बोलोगे कितना आ जाएगा, थ्री ऑड डेज आ जाएंगे। थ्री ऑड डेज इसका करेक्ट सोल्यूशन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपके पास। अब बोला today is Monday, which day of the week will be after seven sixty one days. तो सिक्सटी वन डेज में कितने ऑड डेज होंगे, डिवाइड बाई सेवन कर लो, फिफ्टी सिक्स के साथ तो कंप्लीट डिविजिबल हो गया, तो फाइव ऑड डेज आ गए, तो फाइव ऑड डेज आ गया। अब मंडे है, देखो आप सिंपल कोड का भी यूज़ कर सकते हो। मंडे को क्या लिखता हूँ मैं, वन, वन प्लस फाइव कर लो, कितना आ गया, सिक्स। सिक्स पे क्या आता है आपके पास, सैटरडे आ जाता है। सिंपली इसका सॉल्यूशन क्या आ गया, सैटरडे आ गया। या तो आप सिंपली ऐसे देख लो, मंडे है तो नेक्स्ट डे ट्यूसडे आ गया, फिर थर्सडे आ गया, सॉरी वेडनेसडे आ गया, फिर थर्सडे आ गया, फ्राइडे आ गया, सैटरडे आ गया। उस तरह से भी आप कर सकते हो। ये सिंपली कोड देख लो, मंडे को हम वन बोलते हैं, फाइव वन प्लस फाइव कितना आ गया, सिक्स, तो सैटरडे आ गया आपके पास। अगर मान लीजिए ऐसे आ जाता थ्री प्लस फाइव आ जाता तो एट, एट आ जाता, तो अब एट को क्या कर लिख सकते हो आप, वन और डेज, तो उस तरह से भी आप चेंज कर सकते हो। अब बोल रहा है the last day of the century can not be, तो ये क्वेश्चन आपके पास किसी स्टेट का सर्विस कमीशन का एग्जाम था तो उसमें पूछ रखा था। तो अब बोल रहा कि last day of a century can not be, तो सिंपली मैंने जब भी आपको कहा कि लास्ट डे पूछ रखा तो आपको क्या पूछ रखा, मतलब सिंपली डायरेक्टली ऑड डेज बोल रखा है। अब सेंचुरी क्या आता है आपके पास, हंड्रेड भी आ सकता है, टू हंड्रेड भी आ सकता है, थ्री हंड्रेड भी आ सकता है और फोर हंड्रेड भी आ सकता है। तो इनके तो ऑड डेज बाकी सेम होते हैं, तो इस तरह चेक करते हैं। अब आपको पता है कि हंड्रेड में कितने ऑड डेज होते हैं, फाइव, टू हंड्रेड में थ्री, थ्री हंड्रेड में वन और फोर हंड्रेड में जीरो। तो अब यहाँ पे आप क्लासीफाई कर सकते हो कि जब भी जीरो कोड आता है तो मैंने कहा आपके पास क्या डे होता है, संडे होता है। वन आ गया तो आपके पास क्या डे आ जाता है, मंडे आ जाता है। थ्री आ जाता है तो ट्यूसडे, वेडनेसडे आ गया आपके पास। फाइव आ जाता है तो थर्सडे मतलब फ्राइडे आ गया आपके पास।
तो ये आपको कोड जो है ये मैंने ऑलरेडी बता रखे हैं। तो अब ये तो आपके पास लास्ट डे मतलब और डेज तो आ गए आपके पास, तो ये डेज तो हो सकते हैं, तो इनमें से कौन सा आपके पास नहीं है? मंडे हो सकता है, वेडनेसडे हो सकता है, फ्राइडे हो सकता है, तो क्या आपके पास सैटरडे हो सकता है? नहीं हो सकता। तो इसका डायरेक्ट सॉल्यूशन क्या आ गया? सैटरडे। उसमें आई होप जो क्वेश्चन पीएससी के एग्जाम में था उसमें शायद से आपको पूछ रखा था कि कौन सा होता है या नहीं होता है, इस तरह से आपके पास कोई पूछ रखा था, बट कंसेप्ट आपके पास यही वाला वहाँ पे भी यूज होना था। अब देखो पूछ रहा है what was the last day of the six hundred year. Last day मतलब और डेज आ गया, तो सिक्स हंड्रेड ईयर्स में कितने आपके पास और डेज आते हैं? फोर हंड्रेड प्लस टू, तो टू हंड्रेड में आ गया थ्री, तो थ्री को क्या लिख सकता हूँ मैं? वन को आ गया मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, सिंपल क्या आ गया आपके पास? वेडनेसडे आ गया। तो इसका डायरेक्ट सॉल्यूशन कितना आ गया? वेडनेसडे। अब सेवन हंड्रेड आ गया तो सेवन हंड्रेड को फोर हंड्रेड प्लस थ्री हंड्रेड, तो थ्री हंड्रेड में कितने और डेज आते हैं? वन, तो वन को क्या लिख सकते हैं हम डायरेक्टली? मंडे। सो सॉल्यूशन आ गया इसका मंडे। अब ये आपके पास लास्ट क्वेश्चन है, देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अब क्या बोल रखा है, नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टी से नाइनटीन नाइनटी के बीच आपके पास कितने ऑड डेज हैं। तो सबसे पहले हमको ऑड डेज तो हम निकालते हैं, बट हमें पता होना चाहिए कि आपके पास टोटल नंबर ऑफ ईयर्स हैं कितने। अब देखो कुछ स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूज होंगे, वो बोलेंगे फोर्टी नाइन ईयर्स हैं, बट आपको अगर कभी भी ऐसी कंफ्यूजन हो जाती है मैं आपको बता देता हूँ आपने कैसे इसको क्लियर करना है। तो नाइनटीन फिफ्टी और नाइनटीन नाइनटी नाइन, सो इसमें आपके पास डिफरेंस कितना है? वन का। तो आप चेक कर सकते हो, वन के साथ इसको डिवाइड कर लो, तो वन के साथ जब इसको डिवाइड कर लोगे तो यही वैल्यू आएगी, इसको डिवाइड कर लोगे तो यही वैल्यू आएगी। अब इन दोनों का डिफरेंस ले लो, one nine nine minus one nine five zero, तो जो डिफरेंस आएगा उसमें आप वन ऐड कर दो तो आपके पास नंबर ऑफ ईयर आता है। ये नंबर ऑफ टर्म्स अगर आपको निकालनी हो तो आप निकाल सकते हो। ये फोर्टी नाइन आ गया, ये वन कितना आ गया? फिफ्टी। तो नाइनटीन फिफ्टी से नाइनटीन नाइनटी नाइन के बीच आपके पास कितने ईयर्स हैं? फिफ्टी ईयर्स हैं। अब इसमें कुछ तो आपके पास ऑड डे, सॉरी मतलब लीप ईयर होंगे और कुछ ऑर्डिनरी ईयर होंगे। तो पहला लीप ईयर कौन सा होगा इनसे? तो आप बोल सकते हो नाइनटीन फिफ्टी टू, क्योंकि फिफ्टी टू फोर के साथ डिविजिबल होता है, और लास्ट हो जाएगा नाइनटीन नाइनटी सिक्स आ जाएगा आपके पास, यही आ जाता जाएगा आपके पास, लॉजिक आ जाएगा। तो सिंपली मैं चेक कर लेता हूँ, आपके पास फोर के साथ डिविजिबिलिटी चेक करनी है तो फोर के साथ डिविजिबिलिटी कैसे चेक करते हैं? लास्ट डे चेक कर लेते हैं आपके पास। तो लास्ट डे क्या है आपके पास? फिफ्टी टू। तो फिफ्टी टू कितने से डिविजिबल होता है आपके पास? फोर्टीन थर्टीन के साथ आ गया आपके पास, और नाइन्टी सिक्स कितने आता है आपके पास? ट्वेंटी फोर के साथ डिविजिबल आता है। तो अब नंबर ऑफ टर्म्स निकाल दो, मतलब नंबर ऑफ लीप ईयर निकाल दो, कितने आ जाएंगे? Twenty four minus thirteen plus one, so ये कितना आ जाएगा आपके पास, मतलब ट्वेल्व आ गया। तो सिंपली आपके पास कितने आ गए? ट्वेल्व लीप ईयर्स आ गए। तो अब ये जो फिफ्टी ईयर्स हैं इसमें आपके पास ट्वेल्व लीप ईयर्स हैं। आप बोलोगे कि डायरेक्टली फिफ्टी को चेक कर लीजिए, बट नहीं, क्योंकि आपके पास क्या पता ये पहला वाला ईयर ही आपके पास डायरेक्टली लीप ईयर होता, तो इसलिए हमने रिस्क नहीं लेना क्वेश्चन को, आप डायरेक्टली इस तरह से कर सकते हो। तो ट्वेल्व लीप ईयर्स हैं तो थर्टी एट क्या हो जाएंगे आपके पास, ऑर्डिनरी ईयर्स आ जाएंगे आपके पास।
ठीक है। अब एक लीप ईयर में आपके पास कितने नंबर ऑफ ऑड डेज होते हैं, दो होते हैं, तो टोटल ऑड डेज कितने आ गए यहाँ पे 24। तो और एक ऑर्डिनरी ईयर में कितने ऑड डेज होते हैं, 1, तो 38 आ गया। सिंपली आप 24 में चेक कर सकते हो, कैलकुलेशन बढ़ाने से बढ़िया यहीं पे चेक कर लो। 24 में कितने ऑड डेज होते हैं आपके पास, 21 तो कंप्लीट डिविजिबल हो गया 3, और 38 में 35 तो कंप्लीट डिविजिबल हो गया तो 3 यहाँ पे भी आ गया, तो 3 प्लस 3 कितना आ गया 6। सो 1950 से 1999 के बीच आपके पास कितने ऑड डेज आ रहे हैं, आपके पास 6 ऑड डेज आ रहे हैं। तो 6 आपके पास क्या था, डी ऑप्शन था, तो ये इसका करेक्ट सॉल्यूशन आ गया। तो आई होप आपको इस लेक्चर में मैंने आपके साथ सिर्फ दो चीज़ की डिस्कशन की, एक आपको मैंने लीप ईयर के बारे में बताया और एक आपको मैंने ऑड डेज कैसे कैलकुलेट करते हैं। ये जितनी भी आपको मैं चीज़ें बताऊंगा ये आपको आगे आने वाले जो लेक्चर्स हैं उनमें सभी में काम आ जाएंगी। तो ठीक है, आई होप आपको समझ आ गया। अगर कुछ भी चीज़ आपको समझ नहीं आ रखी होगी तो आप ज़रूर बता दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा, और जो जो मैंने इसमें क्वेश्चन बता रखे हैं कि इसका आंसर बता दीजिएगा आप, तो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप बता सकते हो। और एंड करने से पहले मैं बता दूं, हमारी Application Aks Classes पे SSC MTS की टेस्ट सीरीज़ है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी प्राइस जो है अभी डिस्काउंट ऑफर, उस पर अभी आपके पास डिस्काउंट ऑफर चल रहा है, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ठीक है, thank you, thanks for watching, keep learning, bye.